कि वो बैटरी फूलेगी, ऑब्वियस है कि कस्टमर उसमें रिटर्न आएगा और ऑब्वियस है कि वो बैटरी चलेगी नहीं। तो अगर आप कॉपी के नाम पे प्लीज़ उस पर है ना लिथियम पॉलीमर ही लगाएं, और अगर ओरिजिनल लगाएं तो ज़्यादा बेटर है, और कस्टमर को टेक्निकली समझाएं। दोस्तों कस्टमर तो सबसे पहले यही चाहता है कि सस्ते में क्या हो जाए, पर अगर आप उनसे बोलेंगे कि भाई दस हज़ार के फ़ोन में अगर आप तीन सौ रुपये की बैटरी लगाओगे तो ये होगा, और अगर आप इसमें हज़ार रुपये की बैटरी लगाओगे तो ये होगा। सो कस्टमर
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।
हाय my YouTube family, कैसे आप सभी लोग यार? हाय, कैसे हो? एंड आई होप कि आपके घर वाले भी सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज मैं आपको एक बैटरी का कंसेप्ट समझाना चाहता हूँ वीडियो के माध्यम से, कम समय में ज़्यादा ज्ञान देना चाहता हूँ। मेरे को काफ़ी कमेंट आए, कह रहे हैं सर ज़्यादा लंबा वीडियो बनाओ, पर देखा जाए तो यार देखो आ, ये यूट्यूब की हिस्ट्री कही गई है कि ज़्यादा लंबा वीडियो बनाने के बाद बेसिकली ना उसको व्यू मिलते हैं, ना बहुत ज़्यादा लोग देखते हैं, क्योंकि आप लोग तो देखना चाहते हो पर बहुत सारे लोग ना कम समय में ज़्यादा ज्ञान चाहते हैं। सो देखेंगे हम, मैं आपकी भी बात मानता हूँ, मैं कुछ वीडियो भी ऐसे बनाऊंगा जो मैं अच्छे बनाऊं, और कुछ वीडियो ऐसे बनाऊंगा जिसको मैं शॉर्ट शॉर्ट लेंथ में बनाऊं, मतलब जिसको हम शॉर्ट भी रखें और लेंथ भी रखें। सो ऐसे वीडियो भी बनाऊं जिसको मैं शॉर्ट लेंथ में बनाऊं। सो चलिए शुरू करते हैं आज का कंटेंट। दोस्तों आज मैं आपको बताना चाहता हूं मोबाइल फ़ोन की बैटरी के बारे में। मैंने इसके बारे में कभी भी डिटेलिंग नहीं की आज तक यूट्यूब में, तो चलिए आज पहली बार इस पर भी डिटेलिंग कर दें। तो सबसे पहले बैटरी के बारे में बताना चाहता हूँ। दोस्तों क्या होती है बैटरी? आप जानते हैं बैटरी किसे कहते हैं? आप देख रहे हैं यहाँ पर, तो यहाँ पे आपको दो चीज़ दिखाई दे रही होगी, एक सेल छोटे-छोटे जो आपको अंदर दिखाई दे रहे होंगे और एक बाहर बैटरी। तो आखिर है ऐसा ये क्या है? बेसिकली अगर मैं हिंदी की बात करूँ तो क्या है बैटरी? एक कोशिका, और एक सेल को एक कोशिका कहते हैं। जब एक कोशिका से अधिक कोशिका मिलती है तो बैटरी बन जाती है, तो इसी को बैटरी कहते हैं। अगर मैं इंग्लिश की बात करूं तो क्या है बैटरी? सो अगर मैं इंग्लिश में बात करूंगा, battery is a device that store chemical energy and convert into electrical energy. तो यही होती है बैटरी, जो एक केमिकल ऊर्जा को इलेक्ट्रिकल ऊर्जा में परिवर्तित करे उसी को ही बैटरी कहा जाता है। सो बेसिकली अब केमिकल ऊर्जा किस वे में यहाँ इसमें स्टोर की गई है, ताकि भाई वो उसमें जब भी, भी हम कोई विद्युत दें तो किसी प्रकार का रिएक्शन हो और वो एक इलेक्ट्रिकल ऊर्जा में बदले, और उसी स्टोरेज को हम कहते हैं बैटरी। तो और उसी स्टोरेज की कितना स्टोरेज है, कितना मिली एम्पियर पर आवर, तो ये सारी चीज़ जो देखी वो सारी चीज़ें हमारी बैटरी के ऊपर लिखी होती हैं। सो उसके टाइप सब कुछ आज मैं छोटा थोड़ा बहुत आपके वीडियो में शेयर करना चाहता हूँ। सो दोस्तों बेसिकली एक कोशिका है, मतलब एक सेल को, एक जो सेल होता है ना वो सेल होता है, पर जब दो से अधिक सेल हो जाए तो वो बैटरी बन जाता है। आप लोग ने नॉर्मली गौर नहीं किया होगा आज तक कभी। अगर मैं आप लोगों को बताऊं अगर मैं दोस्तों यहाँ पर बताऊं कि अगर मैं इसके सिंबल भी बताऊं तो आप नोटिस करेंगे सिंबल में भी है ना बैटरी और सेल को ही दिखाया गया है। जैसे फॉर एग्जांपल आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैं थोड़ा सा सिंबल बड़ा लेना चाहूँगा। देखिए सो दोस्तों जब भी, भी है ना किसी सिर्फ सेल की बात करेंगे और सेल को सिंबॉलिक बनाएंगे ना तो इस तरह के सिंबल बनाते हैं, एक प्लस और एक माइनस, आप देखा। और अगर तो बैटरी किसे कहते हैं, जब दो सेल जुड़ जाएं तो बेसिकली बैटरी का सिंबल ना इस तरीके से बन जाता है। आप थोड़ा सा यहाँ पे नोटिस कीजिएगा, ये एक, ये, ये, ये। सो बेसिकली इस तरह का सिंबल बनता है, तो एक प्लस, एक माइनस, एक प्लस, एक माइनस, इस तरह का सिंबल बन जाता है। तो इसको हम कहते हैं बैटरी। सो बेसिकली बैटरी कैसे कहते हैं, दो कोशिकाओं के संबंध को या कॉम्बिनेशन ऑफ टू सेल आपको एक बैटरी बना देता है। तो चलिए आई होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि बैटरी किससे मिलकर बना हुआ है। अब बेसिकली उसमें केमिकल ऊर्जा किस तरह से भरी जाती है। तो दोस्तों बैटरी फिलहाल मार्केट में दो तरह की आ रही हैं, एक लिथियम पॉलीमर और एक लिथियम आयन। सो चलिए दोनों को समझते हैं, ठीक है। सो आप देखें यहाँ पर अगर बैटरी के ऊपर ना आप जो उसके ऊपर फिल्म होती है, जो स्टिकर होते हैं, उसके ऊपर भी बहुत सारी इंफॉर्मेशन लिखी होती है। जैसे यहाँ पे कितने मिली एम्पियर ये आपको चलेगी, कितना मिली एम्पियर पर आवर, हर घंटे में कितना एम्पियर ये बैटरी आपको स्टोरेज दे रही है, तो ये बता रही है। और हर मिली एम्पियर पर आवर, तो यहाँ पे 3000 मिली एम्पियर पर आवर इस बैटरी की स्टोरेज क्षमता है। और आप देखिए यहाँ पे 3.7 लिथियम आयन, आप नोटिस करेंगे तो यहाँ पे लिथियम आयन लिखा हुआ है और इसकी जो मैक्सिमम जो इसकी क्षमता है वो 3.7 है। अब देखो यहाँ तो पूरी चीज़ नहीं लिखी, चलो दूसरे किसी बैटरी में जाते हैं। और आप नोटिस करो कि पहले ना इस तरह की बैटरी आती थी जो बिल्कुल एक आप देखेंगे तो बहुत कड़ी होती थी, उसको मोड़ नहीं सकते थे और वो बेसिकली रिमूवेबल बैटरी होती थी, मतलब कस्टमर भी ईजिली उसको निकाल लेता था, ठीक है। पर अब आप देखेंगे अब इस तरह की बैटरी नहीं आ रही है। अब देखिए बैटरी के ऊपर क्या लिखा हो सकता है। और देखो कोई बीच में ऐसा मिथ भी आया था कि कुछ बैटरी पर एक चिप लगाई जा रही है, जो बहुत सारे लोग ये कह रहे होंगे, आई होप कि चार पाँच साल पहले अगर आप लोग ने सुना भी होगा, बहुत सारे लोग ये कह रहे थे कि सर बैटरियों में चिप लगाकर सैमसंग या बड़ी बड़ी कंपनियां लोगों का डाटा चोरी करना चोरी कर रही हैं या उनको ट्रेस कर रही है, ऐसा कुछ। तो बेसिकली मैं बता दूं कि बैटरियों के अंदर कभी भी ऐसा कोई चिप नहीं लगाई गई। अगर ये चिप लगी भी गई है तो ये एक एनएफसी चिप लगी गई है, और एनएफसी मतलब नियर फील्ड कम्युनिकेशन चिप होती है जो डाटा कम्युनिकेट करने के लिए होती है। नियर मतलब वो तभी काम करती है जब डिवाइस बिल्कुल इंच बराबर, मतलब इतने आसपास हो, इतने दूर भी होगा तो वो काम नहीं करेगा। और दोनों के लिए एनएफसी का होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, तो ही डिवाइस काम करता है। सो, इस पर भी एक डेडिकेट वीडियो मैं बनाऊंगा। सो, अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर क्या लिखा हुआ है तो आप नोटिस कीजिएगा, थोड़े से पॉइंट यहाँ पे बताता हूँ ताकि इस बैटरी के बारे में हम और अच्छे से समझ सकें। क्योंकि दोस्तों अगर हम मोबाइल में, अगर हम अपनी दुकान में बैटरी बेच रहे हैं, बदल रहे हैं, और अगर हमें अच्छा नॉलेज मिल जाए और ज़्यादा अच्छा नॉलेज के साथ, तो हम ज़्यादा अच्छा काम कर लेंगे। हम अपने दुकान वालों को या जो हमारे कस्टमर आ रहे हैं उनको ठीक टेक्निकली एक्सप्लेन कर लेंगे। और क्या क्या बुरा है भाई, टेक्निकल एक्सप्लेन करने से कस्टमर खुश होता है और वो आपको ही समझेगा भाई नॉलेजेबल आदमी। सो आप देखिए ये बैटरी कोरिया में बनाई गई है और यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पे ई एस डी प्रोटेक्शन इसके साथ में दिया हुआ है। खैर सो आप देखें यहाँ पर एस डी आई, यहाँ पे कुछ और चाइनीज़ के साथ में इन्होंने अपनी कोडिंग लिखी हुई है। यहाँ पर ये बता रहे हैं 3.8 इसका आप देखिए लिथियम आयन। पहली बात तो ये लिथियम आयन है दोस्तों, लिथियम आयन मतलब ये जो टेक्नोलॉजी है ये पुरानी टेक्नोलॉजी है, अभी की जो मोबाइल फ़ोन में आ रहे हैं वो लिथियम पॉलीमर है। और अगर मैं आपको यहाँ पर बताऊँ लिथियम, ये 3.8 वोल्टेजेस में मिनिमम बताती है कि भाई मेरे को 3.8 वोल्टेज चाहिए, ध्यान रखना। और अगर मैं बात करूँ मिनिमम, मतलब इससे नीचे जाऊँगी तो हो सकता है मैं फ़ोन को डेड कर दूँ। और मैक्सिमम चार्जिंग भी यहाँ पे दिया हुआ है, ये बता रहा है मैं 4.35, 4.35 तक मैं चार्ज हो जाऊंगी, मेरा मैक्सिमम चार्जेस इतना है, ज़्यादा करोगे तो फट भी सकती हूँ, कुछ भी हो सकता है, फूल जाऊंगी, फट जाऊंगी। और यहाँ पर इतने वाट ये कंज्यूम करेगी। और आप देख सकते हैं यहाँ पे हर चीज़ लिखी होती है और ये बहुत सारे इसके साथ में कुछ टेक्निकल टर्म्स के साथ में आपको सिंबल दिए जाते हैं। इस सिंबल का समझना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और अगर आपको सिंबल समझ में आते हैं तो उसके लिए मुझे बताइएगा, मैं एक सिंबॉलिक के लिए डेडिकेट वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि मुझे कम समय में ये बैटरी को भी क्लियर करना है। सो दोस्तों आ, देखा आपने ये एक लिथियम आयन है। अब मैंने कैसे इसको बोला लिथियम आयन है, देख कर साथ, क्योंकि इसके अंदर है ना, आप देखिए ये बिल्कुल सीधी है, मतलब इसके अंदर ऑब्वियस है लिथियम पॉलीमर ना देखने पे पता चल जाता है, हालांकि उस पर लिखा भी होता है। चलिए मैं अब आपको ने, नेक्स्ट फुटेज दिखाना चाहता हूँ यहाँ पर। तो दोस्तों ये देखिए, ये होता है लिथियम आयन के अंदर का स्ट्रक्चर। अगर मैं आपको बताऊं लिथियम आयन के अंदर के स्ट्रक्चर में आप अगर नोटिस करेंगे तो आपको क्या देखने को मिलेगा। सो आप देखिए यहाँ पर है ना आपको दो सीटें मिलेंगी, परत जिसको हम बोल सकते हैं, इलेक्ट्रोड की चादर, दो इलेक्ट्रोड की चादर मिलेंगी, जिसमें से एक होगा एनोड और एक होगा कैथोड। तो आप देखिए, सो एक एनोड और एक कैथोड, आप देख रहे हैं यहाँ पर एनोड, ये देखिए, तो एक एनोड है और एक आप देख रहे हैं एक कैथोड है। सो दो अलग अलग चादर हैं। सो एनोड और कैथोड यही केमिकल एक ऊर्जा है जिसको इसको इसके अंदर डाला गया है, और जब यहीं पर अगर विद्युत दी जाए तो यही इलेक्ट्रिकल ऊर्जा में बदलती है। और दोस्तों यही प्रक्रिया के कारण थोड़ी सी गर्मी भी महसूस होती है, इसलिए हम ज़्यादातर ये भी महसूस करते हैं कि ज़्यादा चार्जिंग पर हमारा बैटरी गर्म होने लगती है, या थोड़ा हल्का सा हमें गर्मी सेंस या करते हैं, या नहीं भी होती है तो भी अगर हम टेम्परेचर मीटर से अगर चेक करें तो उसको आपको वहाँ पे हीटिंग दिखाई देगी नॉर्मली। सो अगर मैं बात करूँ, सो यहाँ पर ये लिथियम आयन में जिसमें इस तरह से है, अब इसको मोड़ा नहीं जा सकता, अब इसको, इसको बहुत ज़्यादा आकार शेप में बैटरी को बनाया नहीं जा सकता, तो इसलिए जनरली जैसे छोटी-छोटी जगह पे घड़ी पे लगाना इसको बहुत दिक्कत होती थी इतनी छोटे पार्ट में बनाना, इसलिए उसके लिए एक नई बैटरी डिज़ाइन की गई। अगर मैं आपको वो बैटरी दिखाऊं तो देखिए, अब इसके बाद में स्ट्रक्चर बदल गया और स्ट्रक्चर बदल जा बदलने के बाद में अब दो तरह की बैटरियां जो मार्केट में आई हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, ये है लिथियम आयन और ये है लिथियम पॉलीमर। दोस्तों लिथियम आयन और लिथियम पॉलीमर में दोस्तों लिथियम आयन और लिथियम पॉलीमर में अंतर क्या है? लिथियम आयन में आप देखोगे ये एनोड और कैथोड की परतें हैं जिसके बीच में केमिकल्स बेसिकली डाला गया है और यहीं पर केमिकल को जेल के रूप में डाला गया है। तो ये जेल के रूप में है, आप देखिए यहाँ पर। सो बेसिकली इसलिए ना जब भी, भी आप नोट, नोटिस करेंगे अभी की बैटरी में दबाओ तो दबती भी हैं, मोड़ो तो मुड़ भी जाती हैं। तो बेसिकली थोड़े उसके अंदर जेल्स होते हैं, इसलिए उसके अंदर इस तरह की आपको एनोड और कैथोड के यहाँ पर आपको सीड या परत या किसी भी तरह से टर्म्स में आप इसको कह सकते हैं, ये देखने को नहीं मिलेगा। और अगर मैं बात करूं यहाँ पर, ये देखिए आप देखेंगे लिथियम पॉलीमर अलग से ही आपको दिखाई देगा, थोड़ा सा मोटा, थोड़ा सा गद्दे जैसा, जैसे आप अब इसको दबाएंगे तो ये दबेगा, है ना। और लिथियम पॉलीमर को दोस्तों अलग-अलग शेप पे बनाया गया है क्योंकि इसके आकार को बदला जा सकता है। अब इसलिए इसको घड़ी में भी डाल लिया, छोटे-छोटे से ईयरफोन में भी डाल लिया, मतलब कहीं पे भी अगर हम बात करें इसको यूज़ किया जा रहा है और यही सबसे अच्छी चीज़ है। अगर मैं बात करूं दोस्तों बैटरी के अंदर तीन टर्मिनल भी आते हैं और चार टर्मिनल भी आते हैं। अगर मैं बात करूं तीन टर्मिनल होंगे तो मैं आपको पूरा ये बता देना चाहता हूं क्योंकि मैं इस पर भी एक डेडिकेट वीडियो बनाने वाला हूं, इसलिए कह रहा हूं चैनल को सब्सक्राइब कर लो क्योंकि जो यहाँ देखने को मिलेगा पूरे हिंदुस्तान में ये आपको कहीं देखने को मिलेगा, बाकी तो विदेशों की लैंग्वेज ही समझ में नहीं आएगी। तो अगर मैं बात करूं एक आपका, अगर ये तीन हुआ बी बैट होगा, एक आपका ग्राउंड होगा और बीच वाला दोस्तों आपका होगा बी एस आई, मतलब बैटरी स्टेटस इंडिकेटर। पर अगर दोस्तों वही चीज़ कंट्रोल भी करेगी बी टेम, क्योंकि बैटरी के अंदर बेसिकली यहाँ पर एक चिप लगी होती है, इस चिप को कहते हैं B M S circuit, battery management circuit. तो बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम बोल सकते हैं। तो बैटरी मैनेजमेंट सर्किट लगा होता है और सेम चीज़ अगर यहाँ पे चार होंगे तो ये दोनों को अलग-अलग कर देंगे। हम्म? तो और इसके बाद मैं अगर बताऊं सो नोटिस कीजिएगा, जैसे यहाँ पे आप इसकी फोटो खींच सकते हैं, यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी गई हुई है कि plus sign is showing the positive connector and minus sign is showing the negative connector. B S I जब B S I means is battery negative indicator and B temp is mean the battery temperature controlling indicator. So उसका काम ये होता है कि कंट्रोलिंग करना कि भाई आपको अगर ज़्यादा गर्मी पाएगा, क्योंकि बी एम एस सर्किट में दोस्तों कंट्रोलिंग कैसे करेंगे, अब आप भी दिमाग लगाओ तो कंपोनेंट की वैल्यू और कंपोनेंट का अगर आपको कंपोनेंट की अगर सही वैल्यू अगर आपको पता चल जाए और उसका गेम पता चल जाए और आप कंपोनेंट को ना तो उंगलियों में खेल सकते हैं, आप कोई भी डिवाइस मैन्युफैक्चर कर सकते हैं। यही चीज़ सिखाई जाती है बेसिकली एक इंजीनियर्स को और एक टेक्निकली, और यही चीज़ सिखाई जाती है एक इंजीनियर्स को जो मेकर्स होता है, और जो नॉर्मली, अ, सिर्फ, अ, बनाता खोलता है तो वो सिर्फ बना खोल सकता है। सो ये आपकी चॉइस है कि आप क्या बनना चाहते हैं। सो ज़िंदगी भर यूट्यूब वीडियो देखकर आप खाली, अ, सिर्फ बनाना खोलना चाहेंगे या इंजीनियर भी बनना चाहेंगे, इस बात पे भी थोड़ा सोचना। सो, अगर मैं बात करूं यहाँ पर देखिए तो ये दोस्तों बैटरी के अंदर ना इस तरह का सर्किट होता है और बेसिकली इस सर्किट को हम कहते हैं, इस सर्किट को हम कहते हैं B M S circuit, battery management system. तो बेसिकली और इसके अंदर दोस्तों बहुत सारे कंपोनेंट होते हैं और एक फ्यूल गेज, एक फ्यूल गेज सिस्टम होता है जिसको हम फ्यूल गेज कहते हैं, जो कि पूरी तरीके से टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए बनाया जाता है। और यही, अ, फ्यूल गेज आप देखेंगे तो आपको पॉवर IC के अंदर आपको अलग से एक नौ बॉल का आईसी फाइव ए में लगा होगा, या तो आप जितने भी लगे होंगे पॉवर IC के अंदर डाला जाता है फ्यूल गेज।
अब दो, दोस्तों फ्यूल गैस के साथ में आप देखिए बैटरी में है ना आपको छोटे छोटे से कंपोनेंट मिलेंगे, पर उसमें एक कंपोनेंट और मिलेगा और वो होगा थर्मिस्टर। और यही थर्मिस्टर सबसे बड़ा गेम चेंजर है। और बैटरी में दोस्तों आप देखे होंगे कि बहुत सारे रीस्टार्टिंग का फ़ोन आता है, उस पर मैं एक डेडिकेट वीडियो बनाने वाला हूँ, तो डोंट वरी। तो मैं इस चीज़ को अभी यहाँ पे नहीं लेने वाला कि वो जो यहाँ पे रजिस्टर होता है, कोड रजिस्टर होता है, फ्यूज़ होता है, क्या होता है, उसके बारे में डेडिकेट वीडियो बनाऊंगा। सो, दोस्तों थर्मिस्टर का ही काम ये होता है हीटिंग सेंस करना, और ये एक तरह से टेम्परेचर कंट्रोलिंग करता है। सो ये आपको एक सेंस करके बताता है भैया टेम्परेचर ज़्यादा है, अभी आप इसको बनाओ पहले, ठीक है। तो और यहाँ पर देखें, ये देखिए पहले के मोबाइल में जिसमें लिथियम आयन में इस तरह की बैटरी आती थी, और अगर हम देखें ये लिथियम पॉलीमर यहाँ पे आप देखेंगे तो, और दोस्तों ये सबसे एक अच्छी चीज़ है, ये और दिखा दूँ फर्स्ट। सो दोस्तों ये है हमारा लिथियम आयन और लिथियम पॉलीमर में डिफरेंस कि क्यों कौन सा बेस्ट है, कौन सा अच्छा है, ये अच्छा है कि वो अच्छा है। चलिए आइए इसमें डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं बैटरी के बारे में और इसकी इंफॉर्मेशन लेते हैं। सो आप देखिए ये है लिथियम आयन और ये है लिथियम पॉलीमर। ये वाला दोस्तों नया है और ये वाला ओल्ड है, ठीक है। सो ये वाला नया है और ये वाला ओल्ड है। आप देखेंगे ये हायर एनर्जी डेंसिटी है, ये लोअर, मतलब ये एनर्जी ज़्यादा खाता था। मतलब आप आप जैसे दो कर्मचारी को रखते हो ना, तो एक ज़्यादा खाना खा रहा है और एक कम खाने में ही काम कर रहा है। सो कौन सा अच्छा हुआ, कम खाने वाला ना। सो बेसिकली इसमें ये प्लस पॉइंट आ जाता है इसको कि भाई ये अच्छा है और ये बेकार है। सो बेकार तो नहीं बोलेंगे, जो भी पहले की टेक्नोलॉजी आ रही थी ऑब्वियस है इससे भी ऊपर कुछ आ जाएगा। आप देखेंगे और loss it actual charging capacity over time, it does not loss its charging capacity as much as lithium ion. मतलब वो कह रहा है लॉस तो करेगा पर वो लॉस इसके मुकाबले कम करेगा, है ना। जब भी, भी हम चार्जिंग के लगाते हैं तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं दोस्तों। ये आपको इलेक्ट्रॉनिक्स समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आप जब किसी चार्जिंग सर्किट में आप देखते हैं कि प्रोटेक्शन सर्किट लगाया जाता है, कैपेसिटर्स होते हैं फिल्ट्रेशन के लिए, डायोड होते हैं प्रोटेक्शन के लिए, वो भी पूरे तरीके से काम नहीं करते हैं, कहीं ना कहीं वो भी गर्म होते हैं और वही लॉसेस होते हैं, ठीक है। और हम तो उनको निकाल ही देते हैं, हाँ आप तो बिल्कुल ओबीपी को भी साफ। <laughs> तो अब बात करेंगे एक्सप्लोजन की, फटने की। तो ये ज़्यादा चार्ज होने, ये ज़्यादा चार्ज होना हो जाने के बाद, मतलब ओवर से चार्ज, ज़्यादा घंटे आप चार्ज पर लगाओ तो ये फटने का डर ज़्यादा रहता है। ये थोड़ा सेफ रहते हैं पर फट दोनों ही रहे। और अगर हम बात करेंगे ये थोड़े चीपर होते हैं, ये थोड़े एक्सपेंसिव होते हैं, ऑब्वियस है महंगा होगा भाई, अच्छी चीज़ महंगी होगी, सस्ती चीज़ में रोना ही आएगा। और ये मेरे वीडियो देख के बहुत सारे लोग सोच भी रहे होंगे, हाँ। लॉन्गर चार्जर कंपेरेटिव, ये हाँ ये ना बहुत टाइम चलता था, आप देखते होंगे नोकिया में या सैमसंग में साला चार चार दस दस दिन चलता था, यहाँ पर तो चला छः घंटे नहीं चलता है। स्मार्टफोन है दोस्तों, ये भी समझना बहुत ज़रूरी है। एप्लीकेशंस बहुत है, आज हम डिपेंड हो चुके हैं, हो सकता है ये वीडियो भी आप मोबाइल में देख रहे हो। हम्म? और लिटिल हैवियर, ये थोड़ा सा भारी होता था, ये थोड़ा सॉफ्ट, मतलब थोड़ा सा आप देखेंगे कि लाइट वेट है।
और ये 85 परसेंट खैर conversing capacity to convert battery into actual power. So ये आप देखिए कि ज़्यादा देता था, ये थोड़ा आप देखेंगे कि ये ज़्यादा देता था और आप देखेंगे ये उससे थोड़ा कम देता है एक्चुअल पावर। सो चलिए, सो दोस्तों कैसा लगा बैटरी से रिलेटेड ये मैटर, और आई होप कि आपको समझ में आए। और अगर आप एक ऐसे सेट में जिसमें lithium ion, lithium polymer battery लगी है और आप इसको कॉपी बैटरी खरीद के लिथियम आयन बैटरी लगा रहे हैं, तो ऑब्वियस है कि वो बैटरी फूलेगी, ऑब्वियस है कि कस्टमर उसमें रिटर्न आएगा और ऑब्वियस है कि वो बैटरी चलेगी नहीं। तो अगर आप कॉपी के नाम पर प्लीज़ उस पर है ना लिथियम पॉलीमर ही लगाएं, और अगर ओरिजिनल लगाएं तो ज़्यादा बेटर है। और कस्टमर को टेक्निकली समझाएं। दोस्तों कस्टमर तो सबसे पहले यही चाहता है कि सस्ते में क्या हो जाए, पर अगर आप उनसे बोलेंगे कि भाई दस हज़ार के फ़ोन में अगर आप तीन सौ रुपये की बैटरी लगाओगे तो ये होगा, और अगर आप इसमें हज़ार रुपये की बैटरी लगाओगे तो ये होगा। सो कस्टमर अगर आपकी बात टेक्निक, जैसे आप मेरी बात समझ रहे हैं वीडियो देख के और इसको बहुत अच्छे से समझ रहे हैं, वैसे ही कस्टमर भी आपकी बात समझेगा। तो ये नॉलेज आप में भी होना चाहिए आपके कस्टमर को हैंडल करने का। सो ये वीडियो कैसा लगा मुझे बताएगा ज़रूर, और थैंक यू वीडियो को देखने के लिए।
से थर्मिस्टर अभी तक कोई यूट्यूब में नहीं बताया होगा।
क्या नाम है आपका?
संतोष।
अभी आप क्या करने वाले हैं?
उसका सीपीयू निकल रहा हूँ।
कौन सा फ़ोन है ये?
M I Y Y one.
Y one है ये। जी। तो अभी आप इसका सीपीयू निकालने वाले हैं।
सबसे नंबर वन इंस्टीट्यूट। Thank you दोस्तों।